तो शुरुआत करेंगे हम हमारे आइडिया नंबर फर्स्ट से। दोस्तों, जैसे कि हमारे घर में कंबल होते हैं, सर्दियों का टाइम आ गया है तो बहुत सारे कंबल हम निकाल के रखते हैं। और कई कई बार क्या होता है कि जो ये कंबल हैं उनको रखने की जगह भी समझ में नहीं आती कि इनको कहाँ रखें। साथ में जो हमारा घर होता है ना, हम उसमें कितने भी कुशन लगा लें, सारे के सारे कम ही पड़ते हैं। खासकर जब गेस्ट आ जाते हैं तब तो बहुत ही ज़्यादा कम पड़ते हैं। तो इसके लिए आपको लेना है कंबल, उसको अच्छे से फोल्ड कर लेना है अपने तकिए के हिसाब से, जो आपका तकिए का कवर है पुराना उस हिसाब से, और उसके अंदर आपको इसको फिट कर देना है। और दोस्तों, आपका जो एक नया पिलो है वो बन करके रेडी हो चुका है। बहुत ही आसान ट्रिक है ये, आप इसको ज़रूर फॉलो कीजिए। जब भी आपके घर में गेस्ट आए तो आप इस तरह से इसको कर सकते हैं। मैं तो डेली वियर इसको ऐसे ही करती हूँ, जब कंबल यूज़ करने के लिए होता है तो निकाल लेती हूँ और नेक्स्ट डे मैं ऐसे ही उसका एक पिलो बना करके रख लेती हूँ। इससे क्या है कि हमारा घर भी ऑर्गेनाइज रहता है और जो हमारे घर में स्पेस है वो भी काफ़ी बच जाता है और पिलो की कवर कमी भी जो है नहीं पड़ती है। अब चलिए चलते हैं आइडिया नंबर दो की तरफ। न्यूज़पेपर हमारे घर में होते ही हैं, कई बार हम उसको ख़रीदते हैं या फिर कई बार सब्जियों के साथ आ जाते हैं। तो इसका सबसे बढ़िया ट्रिक मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको क्या करना है, न्यूज़पेपर का एक टुकड़ा लेना है जितना कि मैंने लिया था। और जो हम नहाते हैं, जब हमारे बाल बालों को वॉश करते हैं ना, तो बाथरूम में इस तरह से बाल इकट्ठा हो जाते हैं। अगर हम उन्हें हाथ से उठाते हैं तो बहुत ही अजीब सा लगता है। तो इसलिए आप इस न्यूज़पेपर का यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या है कि आपके जो बाल जो है नाली के बाल हैं वो भी अच्छे से निकल जाएंगे और आपके जो नाली की जाली है ना वो भी अच्छे से क्लीन हो जाएगी। तो इस तरह से आप न्यूज़पेपर को यूज़ करके देखिएगा, बहुत ही बढ़िया ट्रिक मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, वीडियो थोड़ी अच्छी लगे तो एक लाइक एक शेयर ज़रूर कर लें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ आइडिया नंबर थ्री। जब भी हम वॉश बेसिन को साफ़ करते हैं, उसके मिरर को साफ़ करते हैं, तो कई बार क्या होता है कि हमारे पास जो है कोलिन नहीं होता है मिरर को साफ़ करने के लिए। और जो है वॉश बेसिन का मिरर, वॉश बेसिन को क्लीन करना तो डेली रूटीन हमारा होना ही चाहिए, क्योंकि ये एरिया में हम सबसे ज़्यादा बार बार आकर के हाथ धोते हैं और उसको साफ़ रखना ज़्यादा ज़रूरी भी होता है। तो इसके लिए आप जो है कपड़े धोने वाली जो साबुन होती है उसका यूज़ कर सकते हैं। इससे आपका मिरर ख़राब नहीं होगा, आपका वॉश बेसिन ख़राब नहीं होगा। इसके साथ मैं एक टिप और आपके साथ शेयर करती हूँ। जब भी आप मिरर को, वॉश बेसिन को क्लीन करते हैं तो आप अपने जो हैंड वॉश वाला जो पंप होता है उसको भी ज़रूर क्लीन कीजिए। कई लोग क्या होते हैं कि अपने वॉश बेसिन को तो अच्छे से क्लीन कर लेते हैं लेकिन उसको अच्छे से क्लीन नहीं कर पाते, हैंड वॉश के पंप को अच्छे से क्लीन नहीं करते हैं, जिससे कि वो एरिया है ना वो काफ़ी मैसी मैसी सा लगता है, बहुत ज़्यादा अजीब सा लगता है, क्योंकि अच्छे प्रॉपर तरीके से उस एरिया की सफाई हो ही नहीं पाती है। तो इसलिए आप ज़रूर से ज़रूर इस ट्रिक को फॉलो कीजिए। जब भी आप अपने वॉश बेसिन को क्लीन करते हैं तो इस तरह से आप अपने पंप को भी ज़रूर क्लीन कीजिए। रोज़ाना आप अपने पंप को क्लीन नहीं कर सकते हैं तो हफ्ते में एक बार इसको ज़रूर क्लीन कीजिए और आप देखोगे कि जो आपका वॉश बेसिन का जो एरिया है ना वो काफ़ी ज़्यादा आपको साफ़ लगेगा।
तो अब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आइडिया नंबर फोर, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैक्स है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दोस्तों जब भी हम कपड़े वॉश करते हैं उनको अच्छे से फोल्ड करते हैं, लेकिन उनको हम क्या करते हैं कि लाइन वाइज उसको फोल्ड नहीं करते, उसको एकदम मिक्स करके रख देते हैं फोल्ड करने के बाद, जिससे क्या है कि हम एक कपड़ा निकालते हैं और उसके साथ दो तीन कपड़े ऐसे ही बाहर आ जाते हैं, जिससे कि हमारा कबर्ड ना वो फैला फैला लगता है। और जो है कपड़े हैं, जैसे कि हम वॉशिंग मशीन में इनको वॉश करते हैं तो इनको प्रेस की भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो आप क्या करें, जो भी आपको प्रेस करने हैं हफ्ते भर के कपड़े आप एक बार प्रेस करके रख लीजिए। जो जो डे आपका फ्री रहता है, यानी कि जिस डे में ज़्यादातर आपको काम नहीं होता है, तो उस डे में आप अपने कपड़ों को प्रेस करके रख लीजिए। और साथ में जो है जैसे कि हम अलमारी में जो कपड़े हैं वो रखते हैं ना, तो उनको क्या कीजिए, आप कुछ ऑर्गेनाइज़र ले लीजिए, DIY ऑर्गेनाइज़र बना लीजिए। मैंने आपके साथ DIY organiser share किया है, खास करके आपके वार्ड बोर्ड को लेकर के, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो इस तरह से ना आप अलग-अलग जैसे वो बना लीजिए, एक में बलियान हो गया, किसी में लोअर्स हो गई, किसी में टी शर्ट हो गई, किसी में जीन्स हो गई, तो इस तरह से आप उनको रख लीजिए। और हमारे पास ना ऐसे बहुत सारे कपड़े होते हैं जिनको हम यूज़ ही नहीं करते हैं, जिनको हम सोचते हैं कि फेंक देते हैं, और वो काफ़ी सही भी होते हैं, यानी कि जो उनकी हालत है वो ज़्यादा ख़राब भी नहीं होती है। तो ऐसे कपड़ों का आपको क्या करना है दोस्तों, आप उनको रख लीजिए और जब भी आप बाहर जाते हैं या फिर आपके घर के पास जो भी गरीब आदमी रहते हैं जिनको कपड़ों की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि उनके पास इतने कपड़े नहीं हैं कि वो अच्छे से अपना तन ढक सके, तो उन लोगों को आप कपड़े दे दीजिए। मैं देखिए इस तरह से पेपर बैग में इनको स्टोर करके रख रही हूँ। मेरे पास जो कचरे वाली आती है, मैं अब उनको ये बैग दे दूँगी कपड़ों का और वो पहन लेंगी, और वो पहनती भी हैं और बहुत ज़्यादा खुश भी होती है, यकीन मानिए जब उनको ये कपड़े मिलते हैं। तो जो भी कपड़े आपको वेस्ट लगते हैं, फेंकने वाले लगते हैं, तो आप उन्हें किसी को दे करके उनकी मदद कर दीजिए। तो अब आई आइडिया नंबर पाँच की बात करते हैं। जब भी हम जो है दाल बनाते हैं उसमें बहुत सारा पानी निकलता है, तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको क्या करना है, इसमें पहले ही नमक डाल लेना है, जितना भी आप डालते हैं स्वाद अनुसार, और उसमें हल्दी डाल देनी है। इसके साथ आप इसमें थोड़ा सा ना ऑयल डाल दीजिए और फिर अगर आप सीटी लगाओगे ना दोस्तों, तो आपके जो दाल है ना उसमें से पानी बाहर नहीं निकलेगा और बहुत ही टेस्टी दाल आपकी बन करके तैयार हो जाएगी। तो अब हम बात करते हैं हमारे आइडिया नंबर सिक्स की। तो दोस्तों जो भी हमारा बाथरूम वाला एरिया होता है ना, तो वहाँ पर हमें ज़रूर से ज़रूर जो है पायदान डालना चाहिए। इसके, इससे क्या होगा, जो भी हम गीले पैर लेके बाथरूम से बाहर आएंगे ना, तो फर्श पे आपके पैर नहीं छपेंगे और आप पायदान पे अच्छे से अपने पैर को पोंछ भी सकते हैं।
कैसी होती जा रही है?
और इसके साथ ना दोस्तों ज़रूर से ज़रूर आप बाथरूम के लिए अलग से चप्पल निकाल कर रखें, जिससे कि घर की जो बाकी चप्पल हैं वो बाथरूम तक ना पहुँचें, क्योंकि जो घर की चप्पलें होती हैं ना उसमें हम पूरे घर में घूमते हो उसके साथ, और अगर उन्हीं को आप बाथरूम में लेके जाओगे और उन्हीं चप्पलों से फिर आप अंदर किचन में प्रवेश करोगे ना, तो ये बहुत ही गलत मैनर्स होता है। तो इसीलिए आप बाथरूम की अलग चप्पलें रखें और बाथरूम के सामने जो है डोरमेट ज़रूर लगाएं।
जिससे क्या है कि आपके घर भी अच्छे से नीट एंड क्लीन लगेगा और आपके जो घर है उसमें जो पानी के पैचेस हैं वो भी नहीं लगेंगे। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों अभी तक के सारे हैक्स आपको DIYs पसंद आए होंगे। तो अब चलिए चलते हैं हमारे आइडिया नंबर सेवन की तरफ।
मम्मी पानी रख दो।
तो आइडिया नंबर सेवन की हम बात कर लेते हैं। जब भी हम वेज रायता बनाते हैं, यानी कि मिक्स वेज रायता बनाते हैं दोस्तों, तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं बनता है कभी-कभी, क्योंकि उसमें ऐसा लगता है कि कुछ तो कमी है, रेस्टोरेंट जैसा स्वाद आता ही नहीं है। तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले तो आप जो भी वेजिटेबल यूज़ करते हो अपने रायते में डालने के लिए, उसको ना बारीक वाली जो आ, कद्दूकस की साइड होती है ना, उसमें से कद्दूकस कीजिए। कोई भी वेजिटेबल आप यूज़ करते हैं तो उसमें बारीक वाले कद्दूकस से उसको कद्दू कीजिए। और जो रायता बनाने के लिए जो हम लस्सी यूज़ करते हैं ना, उसकी थिकनेस कुछ इस तरह से होनी चाहिए कि जो हम चम्मच से उसको खा सके। ज़्यादा उसमें पानी डालेंगे तो वो ज़्यादा टेस्ट नहीं आएगा। अब इसके बाद क्या करना है, जो भी आपने वेजिटेबल यूज़ करनी है, कद्दूकस की हुई वेजिटेबल इसमें डाल दीजिए। और इसमें ना कुछ इंपॉर्टेंट मसाले मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि आपके रायते को ना रेस्टोरेंट जैसा स्वाद देगा। जब भी आप वेज रायता बनाते हो, सबसे पहले हरे धनिए की ताज़ी पत्तियाँ इसमें ज़रूर डालें। अच्छे से इन सभी वेजिटेबल को मिलाएं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सेंधा नमक का यूज़ करें। हम जो रोटियों में नमक डालते हैं वो नमक ना डालें, इसमें आप सेंधा नमक का यूज़ करें। लाल मिर्च की जगह काली मिर्ची का यूज़ करें और भुना हुआ धनिया का यूज़ करें, जो कि हम तवे पे भूनते हैं ना, वो वाला धनिया यूज़ कीजिए। और बहुत ही आपका जो टेस्टी जो लुक है ना, टेस्ट जो स्वाद है ना, वो इस रायते में आ जाएगा। सिर्फ आपको तीन मसालों का ध्यान रखना है, भुना हुआ जीरा डालना है, सेंधा नमक डालना है और काली मिर्ची डालनी है। और इसी से जो आपका रायता है ना, वो बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बन करके तैयार हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये आइडिया आपको पसंद आया होगा और इस पर एक लाइक और एक शेयर ज़रूर कर दीजिए।